वेश्टन रिल्वे द्वारा वापी नजिक ना करम बेली थी मुंबई सुन्दी रोरो फेरी सर्वीस नो प्रारम करवा मा आवियतो रिल्वे विभाग द्वारा कंटेनियर करोपरेशन आफ इंडिया ना सयुग थी वापी नजिक ना करम बेली गुट से याड थी मुंबई ना जवाहलाल नहरों पोर्ट सुन थी नवी कंटेनर सेवाश शरू करवामा आवी छे आज सेवा थी वापी सेलवास अने दमण ना उध्योगों ने मोटो फाइदो थाशा मैं आर्विन सिर्वास्तो तीसे कंकोर में ऐजे डेपटी जनरल मनेजर मुंबई रिजन देखता हूँ और यह सर्विस रेल सर्विस जो है कंकोर ने सुरू करी है जेन पीटी टू करम बेली और इसमें मेजर जो यहां का ट्रेड है जो अभी रोड पर यह काम हो रहा है और थोड़ा बहुत ट्रेन पर हो रहा है तो इससे हम लोग जो है यहाँ जो टेडर्स को इससे फैसिलिएट करेंगे, उनका लॉजिस्टिक कास्ट कम करेंगे, और यह जो सर्विस सुरू कर रहे हैं, तो हमने टार्गेट किया है कि 10 ट्रेन कम से कम महीने की लेकी आएं अगले एक महीने में, और डेली एक ट्रेन का अ के साथ में इसमें रेलवे का रेवनु डेफिनेटली बढ़ेगा जो रोड पे जो यहां पर कम से कम नितों महिने के 20-25,000 ट्रक्स आ रहे हैं रेलवे पे वो रेलवे पे शिफ्ट होंगे तो जो कार्बन का फूट्प्रिंट है वो कम होगा ग्रीन लजिस्टिक के छेतर में एक बहुत बड़ा कदम है और इससे हमारा जो के उनका जो कास्ट है रेलवे के ऊपर आने पर जो कास्ट उनका सेव होगा वो कम से कम ने तो 25-30% उनको पचात होगी इसमें रेलवे को इसमें फाइदा है इसमें मंतली अगर मोटा मोटी टार्गेट करें तो मैने का धाई से तीन करोड़ रुपए का रेविनू रेलिवे को आता है आसपास के विस्तार है उसको यहाँ पर कितना डेवलोप मिले गाईस है इससे यह तो बेसिकली उंबर गाउं दमन सिल्वासार सारी ग्राम और वापी जी इडिसी के लिए है और यह हम लोग एक्स्टेंड करेंगे अप्टू हजीरा इंड्यस्ट्री मिल और आपला के साथ में किस्तिमर आद में चाहते इसकों के साथ में यूशभू क्या है और और ऑब दख निए कितने स्टेशन है कि कंपोर कंटेनर कार्पोरेशन जो है और रेलवे की सब्सीडरी है और उन्हें पूरे इंडिया में 76 आइसीडी जो वह सव तक इस साली ले जाएंगे और 256 ट्रेनें उनकी खुद की है जो इसको हमको ट्रेनों की उस पे जो है हमको बहुत मदद करेगा